हाई फ्रेंड्स, वेल्कम तो आर चैनल, इंस्पारिंग इंडियाना लाइस्टाइल सपोर्ट. हाई फ्रेंड्स, आज जो मैं पोड़क लाने वाला हूँ, वो उसका पर्चेस लींग मैं नीचे डिस्कृशन में दिया हूँ. अब उसमें क्लिक करिए, पोड़क को देखिए, उसका प्राइस भी देखिए, अगर ठीक लगा तो पर्चेस भी करिए, तो चलिए आगे बढ़तें. हाँ फ्रेंज, आज जो मैं पोड़क लाया हूँ, वो है ये, बैक अप प्लस स्लिम, एक्स्टरेनल हाट राइब. अभी इसको अन्बोक्स करेंगे. हाँ फ्रेंज, यह देखिए, प्रोड़क्ट, बैक अप प्लस स्लिम, सीगेट का है, टू टीबी, एक्स्टरनल हाट डिस्क. यह बैक सैड में लिखा हुआ है, मैक सपोर्टेट, विंडो सपोर्टेट, और कुछ डिटेस दिया हुआ है, चले इसको अन्बोक्स करते हैं, यह यहां पर एक सीगेट का सील, स्टिकर दिया हुआ है, तो इसको पहले खोल लेते हैं, फिर यहां से, इसको ऐसे निखाते हैं, अब धिरे-धिरे देखिए, कितना सुन्दर रेट कलर है, मिरून कलर, यह आ गया, अब देखिए इसमें, इसको पीछे में, मतलब बॉक्स के नीचे, यह केबल दिया हुआ है, कनेक्टर, जिससे आप लैप्टॉप से कनेट कर सकते हैं, और अगर आपके पास टैब हो, उसमें और एक एक एक्स्टर कॉड लगेगा, उससे आप वो कनेक्टर से इसको कनेट क इसको यहां से खुल देगी, और फिर यह निकल गया, यह वैर है, यह कनेक्टर है, और यह आपका, सिखेट का सिम्बॉल है, यहां पे एक लाइट आ जाएगी, इसका कलर वरियेशन रहता है, मेरे पास यह दो है, एक रेड कलर का है, एक स्काई ब्लू, इसके इलावा भी ग्रे में आता है, ब्लैक में आता है, सिल्वर ग्रे में भी आता है, तो बहुत सरे वायर्टी होता है, यह डिपेंड करते कौन सा एवेलेबल होगा उसी समय में, वह आप जैसे यह लिंक में क्लिक करेंगे, तो उस समय आपको दिखा देगा, कौन कौन सी कलर वरियेशन एवेलेबल है, और इ जैसे मैंने बताया था, देखिए मेरे पास दो कलर है, एक स्काइ ब्लू, एक मेरून टाइप, रेड कलर, इसका वजन, इसका वेट है, 126 ग्राम, वेरी लाइट वेट, और इसका दामेंशन है, 11.5 cm by 7.8 cm by 1.2 cm, इसमें खास बात यह है, कि इसमें 3 years rescue data coverage services भी मिलता है, तो 3 years का वारांटी है, जिसमें 3 years rescue data coverage services है, इसका maximum speed है, 120 mb per sec, और यह Mac में भी चलता है, Windows में भी चलता है, और इसका interface है, USB 3 and USB 2, चलिए इसका performance test करेंगे, चलिए इसका open कर लेते हैं, एक ही कैसे दिखता है, red मेरा best color है, चलिए यह मेरा tab है, और इसमें मैं इसका performance चेक करूँगा, तो यह connector में यहाँ पर लगा रहा हूँ, और यह जो external hard drive है, इसके साथ जो cable दिया गया था, इस connector को मैं इसके साथ जो जो जोंगा, जो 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 कर लिए, अभी चलिए दिखते हैं, file manager में कितना backup दिखाते हैं, देखिए, friends, इसमें backup दिखा रहा है, 30.25 mb stroke 1.82 tb यह 2 tb का hard disk है, उसमें से 30.25 mb consume हो गया इसमें कुछ backup वगर है, देखते हैं क्या क्या है, यह सब है c gate का कुछ details है, कुछ contents है, इस सब में 30.25 mb consume हो गया है, बाकी 1.82 tb अविलेबल है और देखिए इसमें white led आ रहा है, दिखाता हूँ, देखिए अभी चला गया जैसे, white led यहां पर आ गया है, अभी friends यहां पर देखिए, तीन वीडियो है 2.13 gb, 0.97 gb और 756 mb, इस तीनों को मैं select कर लेता हूँ पहले फिर यहां पर copy है, copy करके, फिर मैं चला जाता हूँ, USB storage में, और यहां पर एक folder बना लेता हूँ, create folder, यहां पर एक कुछ, पर्सनल टूल बोल के, create कर देता हूँ, जो हमारा external hard drive में create हो गया, यह देखिए, अभी इसमें copy है, देखिए इसमें यह जा रहा है, copying three files, इसके speed काफी अच्छा है, नॉर्मली यह 110 होता है, 110 Mbps और यह maximum 120 Mbps जा सकता है, यह देखिए तीनों file copy हो गया, USB storage में, और total data दिखार है 3.87 GB consume हो है, मैं यहां से भी run कर सकता हूँ, ब्यूटिफुल लैंस्केप, उस पर है जगद्दल जो नौट 24 परगना में आता है, वेस बेंगल में, यहां से फेडी services है, जिससे आप उस पर जा सकते हैं, और अगले ही launch पकरके आप बापस भी आ सकते हैं, और उस तरब जगद्दल घाट पार्क भी है, चलिए दोस्तों, अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुडबाई, प्ली शब्सक्राइब, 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 शब्स झाल